अगले महीने अक्टूबर में बैंकों में 21 दिन नहीं होगा काम काज। आईए बताएं कौन-कौन सी तारीखों में बंद रहेंगे बैंक। कई अन्य तहवारों के चलते देश के अलग अलग जगहों पर कुल 21 दिन बैंक बंद रहेंगे दोस्तों आपके स्क्रीन पे सभी छुट्टियों की सूची दिखाई जा रही है इस लिश्ट के लेफ सेट वाले कॉलम में दिखाया गया है के बैंक कौन कौन सी तारीखों को बंद रहेंगे वही राइट सेट वाले कॉलम में बताया गया है के इन तारीखों पर देश के किन किन शहरों में बैंक बंद रहेंगे वहीं जो बीच वाला कॉलम है इसमें बैंक इन तारीकों को क्यों बंद रहेंगे इसका कारण बताया गया है देखें अगली खबर 12 साल के बच्चे के साथ हुई निर्भिया जैसी वारदात देश की राजधाने दिल्ली में चार लोगों ने किया बलातकार फिलाठी और डंडो से पीटा बाद में मरा हुआ समझ के सड़क पे फेंक गए जी हां दिल्ली में निर्भिया जैसी दरिंदिगी का एक संसनी खेज मामला सामने आया है जैनकारी के मताबिक यहां 12 साल के एक बच्चे के साथ यानि के लड़की नहीं बलके लड़के के साथ पहले चार लोगों ने बलतकार किया फिलाठी डंडो से पीटने के बद मरा समझ के सड़क के किनारे फेंक दिया जैनकारी के मताबिक अब पलिस ने बच्चे को अस्पताल में भरती कराया है साथी बतायागा है इस मामले में पुलिस ने एक आरोपी को गिरफतार भी किया है मेडिया रिपोर्ट्स के मताबिक बीते 18 सेतंबर की ये वारदा सिलमपूर इलाके की है हलाके बच्चे के माता पिता को घटना की जानकारी 22 सेतंबर को मिले बताया गया है दिल्ली के महिला आयोग प्रिजिडेंट स्वाती माली वाल ने बीते रविवार को इस पूरे मामले का खुलासा किया है वही दिल्ली महिला आयोग ने इस घटना का संग्यान लिया है और दिल्ली पुलिस को एक नोटीस जारी किया है वहीं 28 सितंबर तक मामले की रिपोर्ट देने के लिए कहा है साती स्वाती माली वाल ने ये भी कहा कि दिल्ली में लड़कियां तो क्याब लड़के भी सुरक्षित नहीं है देखें अगली खबर राजस्थान में सचिन पैलेट के विरोध में 70 विधायकों ने दिया इस्तीफा स्पीकर के घर पहुँचे गहलोध समर्थक है मैले वहीं दूसरी और कांगरिस हाई कमान ने सीम और सचिन को दिल्ली बुलाया जिया राजस्थान की राजनीती एक नए मोड पे आ गई है मुख्य मंतरी अश्रोक गहलत के कांगरिस अध्यक्षपत के लिए नामंकन भरने की तैयारी है उनकी जगा मुख्य मंतरी के रूप में हाई कमान की पसंद सचिन पैलेट है लेकिन गहलत खेमा पैलेट के नाम पे नाराज हो गया है यानि कि अश्रोक गहलत के सपोर्ट वाले जो विधायक हैं वो इससे नाराज है अभी हाली में बीते रविवार को विधायक दल की बैठक से पहले ही गहलोद गुट के करीब सतर विधायकों ने विधान सभाद देख्ष सीपी जोशी के घर पहुँचकर अपना इस्तिफा दे दिया वहीं मंतर प्रताप सिंग ने दावा किया है कि हमारे पास 92 विधायक है साथी का हमारी बस एक ही मांग है कि बगावत करने वाले लोगों में से सीम ना बनाया जाए वहीं दूसरी और कांगरे साला कमान ने अश्रो गहलो तो सचिन पाइलेट साथी में जैमाकन अमुलिका अरजुन खडगे को दिल्ली बुलाया सूतरो के मताबिक कांगरे साला कमान अश्रो गहलो तो सचिन पाइलेट को समझाएगी जाहिर बाता यही समझाया जाएगा कि राजिस्थान की राजनीती में जो भी उथल पुथल चल रही है इन सभी मामलों को सेटल किया जाए देखें अगले खबर देश के पाँच राजियों में फिर है भारी बारिश के आसार अगले दो दिन लोग प्रेशर जोन दिल्ली हिमाचल उत्रकंड बंगाल और बिहार को करेगा तरबतर जियां भारत में मौनसून यानी के बारिश का मोसम अभी भी अपनी मौजूदगी दर्ज करा रहा है ताज़ा जानकारी के मताबिक अमौसम विभाग ने 25-27 सितंबर के बीच हिमाचल प्रदेश उत्रकंड पर्शिम बंगाल साथी में बिहार के लिए भारी बारिश की चितावनी जारी की है इसके अलावा भी उत्तरपूर्वी छेत्रों में खासकर करोनाचल परदेश में असम में मेघाले में नागलेंड में मनीपूर में साथी मीजूरम और त्रीपूरा में भी 25-27 सितंबर के बीच भारी बारिश की संभावना है दोस्तों ये तो बारिश का अपडेट रहा आने वले दो-तिन दिनों के लिए लेकिन आग 26 सितंबर 2022 को देश भर में कैसा रहेगा मौसम का हाल आई ये अगली खबर में आपको इसके बारे में बताते हैं मौसम विभाग ने जारी किया है मौसम का पूरवनुमान जी है मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटे के दोरान राजस्तान के पूर्वी उत्तर हिस्सों में साथी दिल्ली अंसियार के भी कुछ हिस्सों में मोही पश्री में उत्तर प्रदेश में हर्याना में, असम में, मेघाले में सातिय रोनाचल परदेश में और नागर लेंड में भी हलकी से मध्यम बारिश के साथ कुछ इस्थानों पे भारी बारिश हो सकती है। अंकीता ने चैट में कहा गरीब हूं तो क्या दस हजार में बिग जाओंगी जियां अंकीता भंडारे उम्र महज 19 साल अभी हाली में 28 अगस को रिश्री के वनंतरा रिसोर्ट में बतोरी सबसिनिष्ट काम शुरू किया बीते शनिवर सुबह अंकीता की डड़ बोड़ी एक और रिसोर्ट के मालिक पूल की तारे और इसोड़ के मेनेजर सौरभ भासकर और अंकीता गुपता पर ताज़ज जानकारी के मताविक अबदेनिक भासकर को अंकीता भंडारी की कुछ चैट मिली है कि उस पर रिसोर्ट में आने वाले वी आएपी गेस्ट को तुसपा सितंबर की है यानि के डड़ बोडी मिलने से साथ दिन पहले की साथ ही एक और ताज़ा जानकारी के तहट आपको बता दें के अंकिता भंडारी के हत्या के मामले में एक बड़ा प्रदशन हो रहा है देखें इससे जुड़ी खबर अंकीता मडर केस को लेके सड़कों पे उत्रे लोग कई दुकाने भी बंद हैं अंकीता के पोस्टर को लेके प्रदशन कर रही है महिलाएं वहीं पोस्ट माटम की रिपोर्ट से नाखुष परिवार ने कहा के नहीं करेगा अंतिम संस्कार मनाने के लिए उत्रखंड के होम टाउन श्रीनगर में सेकड़ों लोग प्रदशन कर रहे हैं महिलाओं ने अंकीता के फोटो वाले पोस्टर उठाएके इंसाफ की मांग की है आपको बता दे से पहले भी बिते शनीवार को नाराज लोगों ने आरोपी पुलकित आरे के रिसोर्ट में आग लगा दी थ भंडारी हत्याकांट की सुनवाई फास्ट्रेक कोट से कराएंगे साथी का ही जगहन और घ्रणित अपराद करने वालों को किसी भी सुरुत में बख्षा नहीं जाएगा साथी दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया बीते शनीवार को रिशिकेस में अंकीता के पोस्माटम उसे फोन पे बात की है उन्होंने बेटी के निदन पर शोग जताया साथी अंकीता भंडारी के परिवार को भरोसा दिलाया है कि अंकीता के गुनाहगारों को हर हाल में सजा दिलाई जाएगी सीम धामी ने कहा कि बेटी का आरोपियों को किसी भी स्तिती में बख्षा नहीं जालाइका इन खबरों के आने के कुछ देर के बाद अंतिम संसकार को लेकर एक बड़ी खबर आई उत्त्रकंड की बेटी अंकीता को फा cuestión के अकरी वुदाई लगगuğक subscri no से बाचीत के बाद अलग नंदा के घाट पे हुआ अंतिम संसकार जिया उत्रखंड के श्रीनगर में साड़े आठ घंटे चले प्रदर्शन के बाद रवीवार को ही अंकीता भंडारी का अंतिम संसकार कर दिया गया जैसा कि अभी हमने आपको बताया पहले तो परिवार ने डिटेल पोस्ट माटम रिपोर्ट सारवजनी करने की मांग कर अंतिम संसकार करने से इंकार कर दिया हाले के बाद में प्रश्रसन के समझाने बुजाने पे परिवार राजी हो गया देखें अगले खबर अगले महीने एक अक्टूबर से होंगे ये छे बड़े बदलाओ आ आपको बता दे मौझूदा नियम के अनुसार 18-40 साल तक की अमर का कोई भी भारते नागरिक सरकार की स्पेंशन योजना में जोड़ सकता है भले ही वो इंकेम टेक्स भरता हो या ना भरता हो हाला कि अभी ये नियम आने वाले अक्टूबर के महीने से बदल जाएगा वही कि जो आपका debit card या credit card है अभी तक उसकी जानकारी सेव कर ली जाती थी जैसे कि आपने किसी online platform से खरीदारी की तो आपके पास वहाँ पे option होता था कि आपको बार बार अपने card की detail नहीं डालनी पड़ती थी हाला कि इसका एक घाटा था कि आपके card की जानकारी उस platform ये इसी mutual fund में निवेश करने वाले लोगों के लिए nomination के detail देना जरूरी होगा ऐसा नहीं करने वाले निवेश को को एक declaration form भरना होगा declaration में nomination के सुविधा नहीं लेने की घुशना करनी होगी वहीं दोस्तों अगला बड़ा बड़ा होगा small saving scheme को लेकर जानकरी के मताबिक RBI के रेपोरेट बढ़ाने के बाद देश की ज़धातर बैंकों ने FD पे मिलने वाले ब्यासदर में बढ़ोतरी की है ऐसे में आप post office small saving scheme जैसे कि PPF या senior citizen saving scheme इसी तरह की जो भी इसकी में हैं उनकी ब्यासदरों में बढ़ोतरी हो सकती है बताया गहा है नई ब्यासदरों का एलान 30 सितंबर को ही किया जा सकता है आप इस image के जरीए देख सकते हैं कि अभी post office की कौन सी scheme पर कितने फिजदी का ब्याज मिल रहा है दोस्तो वहीं अगला बड़ा बड़ा हो सकता है डीमेट अकाउंट को लेकर जिसके जरीए हम ट्रेडिंग या पैसे इन्वेश्ट करते हैं शेर बाजार में जैनकरी के मताबिक डीमेट अकाउंट होल्डर्स को 30 सितंबर 2022 तक two-factor authentication पूरा करना होगा इसके बाद ही आप अपने डीमेट अकाउंट में लोग इन कर पाएंगे दोस्तो आपको बता दे two-factor authentication लगाने की वज़े से आपका डीमेट अकाउंट काउंट काफी ज़्यादा सेफ हो जाएगा तब तब आपके फोन पे एक OTP आएगा OTP डालने के बाद ही आपका अकाउंट लोग इन होगा वहीं दोस्तो अगला बड़ा बदला हो सकता है गेस सिलेंडर को लेकर दोस्तो आपको बता दे हर महिने की एक तारीक को LPG ГЕस सिलिंडर की कीमतों की समिक्ष की जाती है यानि के सिलिंडरों के दाम को या तो घटाया जाता है या तो बढ़ाया जाता है जियां कभी छिपकली को आपने हिरन खाते देखा है अगर नहीं देखा है तो वीडियो देखकर आप भी हैरान हो गए होंगे सबसे पहले आपको बता दे कि ये मामला कब और कहां का है फिलाल इसकी पुष्टी नहीं हुई है लेकिन इस 29 सेकंड के वारिल वीडियो में एक कोमोडो ड्रैगन जो के देखने में बिलकुल एक छिपकली की तरह लगता है वो हिरन के एक बच्चे को अपना खाना बनाते हुए दिख रहा है आपको बता दे जिस तरह से इस बड़ी छिपकली ने हिरन को निगला ऐसे अपने अजगर को अपना खाना निगलते हुए देखा होगा देखें अगली खबर आज रवीबार सुबह 11 बजे मन की बात में पीम मोदी ने किया ऐलान कहा चंडिगर एयरपोर्ट का नाम शहीद भगत सिंग के नाम पे रखा जाएगा परदान मंती नरेंदर मोदी ने तिरानवी मन की बात कारिकरम में ये एलान किया है कि चंडिगर एयरपोर्ट का नाम शहीद भगत सिंग के नाम पे रखा जाएगा बताया गया है ये फैसला भगत सिंग की जनती के मौके पर उन्हें श्रधांजली देने के लिए लिया गया है आपको बता दे शहीद भगत सिंग की जनती आने वले 8 सितंबर को मनाई जाएगी ये जो फैसला लिया गया है इस पे पी एम मोदी ने कहा कि मैं चंडीगर्ट पंजाब हरियाना और देश के सभी लोगों को इस निरने की बहुत-बहुत बधाई देता हूं देखें अगली खबर पब्लिक प्लेस पे चार्ज में लगाया मोबाइल और बैंक अकाउंट से गायब हो गए 16 लाख रुपे रेल्वे स्टेसन या एरपोर्ट पे फोन चार्ज करने पे हो सकती है जूस जैकिंग आईए बताएं इससे कैसे बचे और ये क्या है सभी तरह के फोन चलाने वालों के लिए बेहती जरूरी है ये जानकारी जियां हैदराबाद में एक कंपनी के सी यो को 16 लाख रुपे का नुकसा जहिलना पड़ा है दरसल वो किसी पब्लिक प्लेस पे अपना मॉबाइल USB पोर्ट के जरीयर चार्ज कर रहे थे बाद में पता चला कि उनके अकाउंट से 16 लाख रुपे उडा लिये गए हैं इससे पहले भी नई दिल्ली के एक महिला ने ऐसी ही शिकाय धर्ज करवाई थी कि दिल्ली एरपोर्ट पे जब उनके फोन की बैटरी कम हो गई इसके बाद उन्होंने एरपोर्ट पे मौजूदा USB चार्जिंग इस्टेशन पर अपना फोन चार्ज में लगा दिया कुछ घंटे के बाद महिला के मौबाईल पे एक मैसेज आया जिसमें पता चला के बैंक अकाउंट से एक लाग बीस जार उपे निकाल लिये गए इससे पहले भी इसी महीने उड़ी साब पुलिस ने भी एक ट्विट किया जिसमें कहा गया कि अपने मौबाईल फोन को पब्लिक प्लेस जैसे मौबाईल चार्जिंग इस्टेशन ये यूसबी पाउर इस्टेशन पे चार्ज ना करें ऐसा करने से साइबर फ्रोड करने वाले आपके मौबाईल से आपकी परसनल जानकारी चुरा सकती हैं पर दोस्तो कई बार देखा जाता है कि इसके जर्य पैसे भी निकाल लिये जाते हैं जैसे कि हमने आपको कुछ मामलों के बारे में बताया दोस्तो आपको बता दे इस तरह के फ्लोड को जूस जैकिंग कहते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि पब्लिक प्लेस पे तो हम भी अपने फोन को चार्ज करते हैं कि हमारे साथ भी ये घटना हो सकती है तो आपको बता दे इसका जवाब है हाँ आपके साथ भी इस तरह की घटना हो सकती है जाहर बात इस तरह की सिच्वेशन में आपको पता होना चाहिए का इत कि जूस जेकिन क्या होती है और इसके जरिये कैसे पैसे उडा लिए जाते हैं और आप इसे कैसे बच सकते हैं तो सबसे पहला बड़ा सवाल यही है क्या अफिर यह जूस जेकिन क्या है तो आपको बता पर गंब यांओने टरूर आसरो लाक कृरा के लगों को पैसें कर सकते हिए। इसी की वज़े से जब आप अपने फोन को किसी पब्लिक प्लेस पर USB चार्जिंग पॉइंट के जरीए चार्ज करते हैं, तो आपका डेटा चोरी हो जाता है, वैसे तो एक्सपर्ट यही सला देते हैं कि जब भी आप कभी बाहर सफर पे निकलें, तो अपने साथ पावर बै का इस्तेमाल किया जाता है, पहला चार्जिंग पॉइंट होता है USB to USB, इसमें आप बिजली के बोर्ड में सीधे अपना USB केबल लगा देते हैं, और यही वो चार्ज करने का तरीका है, जिससे आपका डेटा चोरी हो सकता है, आपका बैंक खाता तक खाली हो सकता है, हाले कि जो दूसरा चार्जिंग पॉइंट होता है AC पावर सोकेट वाला, यानि के जिसमें हम प्लग लगाते हैं, अगर आप इसके जरीए पब्लिक प्लेस पर भी अपने फोन को चार्ज करेंगे, तब आपका डेटा चोरी नहीं होगा, इसके पीछे हैसल बात यह है के चार्जर में सबने कहा थेंक यू, जियां दक्षे अमेरिका के देश गुआना में, विदेश मंतरी हूग हिल्टन टोड ने, बीते शनिवार को न्यूर्क में कहा कि हमारे देश को भारत के विकास से बहत फाइदा हुआ है, क्योंकि भारत का फोकस मानव विकास पे रहता है, जानका करने संयुक्त राष्ट महासभाय के सत्तरवें सत्र को संबोधित किया, उसकी वज़े से अपने देश की दुनिया भर में तारीफे हो रही है, देखें अगली खबर, यूपी के लिलिदपूर में फसल काटने जा रहे है, मजदूरों से भरी ट्रेक्टर ट्रॉली के ट्रक को ही हुआ है, हाथसा होने की वज़े से चारो और चीखो पुकार मच गई, सुचना मिलने पे पुलिस पहुची हो घायलों को अस्पताल पहुचाया, देखें अगली खबर, थैंगोड मुवी की रिलीज पे छाय संकट के बादल, अजे देगन को चितरगुप के रूप मे लड़कियों के साथ नास्ता देख भड़के लोग, अब एक नई शिकायत होई दर्ज, जियां अजे देवगन और सिधर्त मलोतरा की फिल्म, थैंगोड मुवी के खिल्मेकर इंदर कुमार, और थैंगोड के अभी निताओं के खिलाफ उत्तर प्रदेश के जोनपूर में, अब इहाल ही में धर्मिक भावनाओं को आहत किये जाने का एक मामला दर्ज करवाया गया था, अब ताज़ा जानकारी के मताबिक कायसस समाज के सदस्यों ने रजस्तान में इस मूवी के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है, उन्होंने फिल्म पे उनके समोदाएक की धर्मिक कोट में चला जाता है, तो मूवी की रिलीजिंग भी रुख सकती है, देखे अगली खबर, कोट में लेडी वकील को छड़ने वला जज़ुआ सस्पेंड, छड़ते समय जज सहाब ने लेडी वकील को अपनी तरफ खीचा, और फिछ चेहरे से बालों को हटाया, बाद में लेडी की बदनामी के लिए, इससे जोड़ी CCTV फूटेज वीडियो भी वरिल कर दी, जी हर्याणा के भीवानी में अतरिक जिला एवन सत्र नयाधिश यानि के ADG ने महिला वकील से छेड़ छाड़ की, बताया गया है ये घटना भीवानी कोट कॉंपलेक्स में हुई, ताज की कारवाई श्रू कर दी है, देखें अगली खबर, आलिया भट की हॉलिवुड फिल्म का फ़र्श लुक हुआ रिलीज, हाट ओफ इस्टोन मुवी में अक्शन करती नजर आई, अगले साल 2013 में रिलीज होगी ये फिल्म, जिया बॉलिवुड एक्टरस आलिया भट ने सो फिल्मों की लिष्ट में है टॉप पर, जिया ब्रमास्तर मुवी ने 15 दिन सभी भाषाओं को मिला कर, भारत में 241 कौड रुपे का कलेक्शन किया है, ट्रेड एक्सपर्स का मानना है के फिल्म जल्दी 250 कौड रुपे का आकड़ा पार कर लेगी, आपको बता दे 410 कौड क का, असल में जो ब्रमास्तर मुवी है, इसने कमाई तो जादा की है, लेकिन जानकारी के मताबिक इस मुवी को बनाने में 410 कौड रुपे खर्च हुए हैं, वहीं जो दा कश्मीर फाइल मुवी है, इसने वर्ड वाइड लेवल पर अभी तक 341 कौड रुपे के कमाई की है हला कि इस मुवी को बनाने का बजट केवल 12 कौड रुपे है, इसे की वज़े से इस साल अभी तक सबसे ज़ादा प्रॉफिट कमाने वाली फिल्म यहीं यानि के दा कश्मीर फाइल मुवी है, देखे आंगली खबर, गूगल अपनी मोनोपोली की वज़े से फिर है चर्च आपको बता दे गूगल एक ऐसा सर्च इंजन है, जो आदे सेकंड से भी कम समय में आपको 10 अरप से ज़दा सर्च रिजल्ट दे सकता है, हला कि इस बात पर निर्भर होता है कि आपने क्या पूछा है, आपको बता दे गूगल 10 अरप से ज़दा सर्वर से सीधर जुड़ा में हैं, जैनकारी के मताविक दरसल गूगल एंड्रोइड फोन निर्माताओं पे दबाव बना रहा है, कि वो उसका ही सर्च इंजन यानि के क्रोम का ही इस्तेमाल करें, तो इसी मोनोपोली के विरोध में भारत और अमेरिका से लेके यूरोपियन यूनियन तक ने गूगल पे कानूनी शिकंजा कसा है, शायद दोस्तों आप नहीं जानते होंगे कि गूगल का याइडिया एक कार गरेस से शुरू हुआ था, हलाकि आज अब ये लोगों की रोज मन रहा की जिन्दगी का हिस्सा बन गया है, आपको बता दें, गूगल के दो मालिक हैं, एक का नाम स से है जादा खत्रा, असली परिक्षा तो तब होगी जब इन्हें में जंगल में छोड़ा जाएगा, अभी तो है एक छोटे से एरिये में एक्सपर्ट्स की निगरानी में, जी आ मद्दे परदिश के कुनो नेशल पार्क में चीतों की परवरिश हो रही है, वो भी अगर शिफ्ट करने का रास्ता खुलेगा, इसलिए भारत और नामी बिया के एक्सपर्ट इन पर 2400 घंटे नजर बनाये हुए हैं, बताया गया है चीतों का ध्यान रखने के लिए नामी बिया से तेरा एक्सपर्ट की टीम आई है, ये एक महीनी तेक नजर रखेंगे और अनलेसिस करेंगे, भारत के अफसर भी ने एक्सपर्ट से चीतों के बारे में जानेंगे, ताकि भविश में उनका रख रखाव ठीक से हो सके, इरान में बाल खोलने वाली लड़की का हुआ कतल, महिलाओ के साथ प्रदशन कर रही थी 20 साल की हदिस नस्वी, प्रदशन की अगवाई कर रही, 20 साल की हदिस नस्वी की पुलिस फारिंग में मौत की खबर है, सोशल मीडिया पे उनकी मौत से सम्मधित कई वीडियो वारल हो रहे हैं, जानकारी के मताबिक बीते शनिवार को हदिस नस्वी तहरान के कुछ दूर इस्तितकराश शहर में कई महिलाओ के में दिखाई जाएगी राम लीला जो धिया दुनिया के सबसे फेमस राम लीला आने वले 26 सितंबर से इस्तितल में दिखाई जाएगी, आपको बता दे इस मौकह में बीते 25 सितंबर को सभी कलाकारों ने राम लीला के फुल डेस रिहसल पूरी की आपको बता दे हर सल की तरह इस साल भी दशरे के मौके पे लोको समीती राम लीला और्गनाईज कर रही है बॉलिवुट के कैसे लिबस इस राम लीला का हिस्सा रह चुके हैं देखें अगले भजन और सूरे नमसकार को लेके नाराजगी जाहिर की है उन्होंने परशासनों सिक्षवी भाग से इसे रोकने का आग्रह किया है संगठन का कहना है कि ये मुसल्मानों के धार्मिक भावनाओं को आहत कर रहा है दोस्तो अगली खबर के बारे में बताने से पहले आपके ल और सूरे नमसकार को बंद किया जाना चाहिए या नहीं इस पूरे मुद्दे पे आपकी परसनल राय क्या है वीडियो को देखने के बाद नीचे कमेंट बॉक्स में अपना जवाब ज़रू लिखें आपके दिये के जवाब से काफी कुछ पता चलता है देखें अगली मुलाकात की आपको बता दे ये मुलाकात करीब एक घंटे तक चली मुलाकात के बाद नितिश ने कहा कि हम देश के कई दलों को एक जूट करना चाहते हैं वहीं सोनिया गांदी ने 17 अक्टूबर को कांग्रेस पार्टी करना है अध्यक चुने जाने के बाद फिर से इने मि च्छे विकट से हराया सूरे कोहली के बिच 62 बॉल में 104 रन की रही पार्टनर्शिप जियां सूरे कुमार यादाव विराट कोहली के तुफानी अर्सतकों के दम पर टीम इंडिया ने बीते रोज 30 20 इंटेर्नेशनल में अस्ट्रेलिया को च्छे विकट से हरा दिया इसके के सीरीज में कुल तीन मैच खेले गए एक मैच तो अस्ट्रेलिया ने जीता लेकिन दो मैच हमारे भारत ने जीते इस जीत के साथ ही लगबग 9 साल के बाद भारत ने अस्ट्रेलिया से होम सीरीज जीती है देखें अगली खबर बीते रोज एक बार फिर से मिले 47 सो से जादा ने मामले कोरोना वारस के इसी दुरान फिर गई 12 लोगों की जान कोरोना के कारण जी यहां बीतरोज लगभग 24 घंटे में एक बार फिर से 47 सो से जादा नए मरीज मिले हैं कोरोना वारस के इन नए मरीजों के मिलने के बाद अब देश में अक्टिव केसों की संख्या 41,406 हो गई है यानि के अब देश में इतने ही कोरोना के मरीज रह गए हैं बाकी जैसा के हमने आपको बताया एक बार फिर से 12 लोगों की जान गई है कोरोना के करण के वल एक दिन में देश भर बें हालेकिन अच्छी बात ही रही किसी दोरान 51 सो से जादा लोग ठीक भी हुए है कोरोना वारस से देखें अगली खबर सबसे पहले इन बाइक को रोकती है ट्रेफिक पुलिस नुकसान से बचना है तो जान ले ये बाते जिया आपने ट्रेफिक सिगनल पे अकसर देखा होगा कि पुलिस दूर से ही कुछ गाड़ियों की पहचान करके उसे हाथ देके रुक लेती है और उसकी चेकिंग करने लगती है आपके साथ भी कभी ने कभी शायद ऐसा हुआ होगा या आपने किसी और के साथ ऐसा होते हुए देखा होगा दर असल बाती है कि हम बाइक सरक पे के घंड़े जाते समयं छोटी मोटी कुछ असे गलती है कर जाते हैं जिससे single Sabbath की नजरों में हम जट से आ जाते हिंजैसे कि पहले गलती है बाảiक को मोडिफाइग कराना modify bikes दूर से ही दिख जाती है और अपने segment में कुछ अलग होने के कारण traffic police की निगाहों में जल्दी आ जाती है साती जानकारी के मताबिक traffic police की निगाहों में आने का एक दूसर सबसे बड़ा कारण होता है fancy number plate आपको बता दे motor vehicle एक के अनुसर गाड़ियों में fancy number plate लगवाना अवैद है नियमों का उलंगन करने वालों के खिलाब भारी चलान कटता है देखें अगली खबर बिहार मेंने 30 के साथ गट बंधन के सभी दरवाजे हुए बंद अमिश्राह ने किया ऐलान बिहार भाजपा के लिए 2024 के लोग सभा चुनाओ और 2025 में होने वाले विधान सभा चुनाओ के लिए सबी बातें साफ कर दी हैं उन्होंने कहा है कि बिजेपी चुनाओ लोग सभा चुनाओ के बाद और विधान सभा चुनाओ से पहले अपना मुख्य मंत्री पत का उम्मिदवार घोशित करेगी साथ यमिशाह ने कहा कि हमने अपने पूर सहयोगी और बिहार के मुख्य मंत्री नितिश कुमार के भविश्य के किसी भी गट बंधन के लिए सबी दर्वाजे बंद कर दिये हैं यानि कि बीजेपी पार्टी ने इसाफ कर दिया है कि आने वले भविश्य में भी अब वो नितिश कुमार के साथ गट बंधन नहीं करेगी देखें बीजेपी पार्टी से जुड़ी एक और खबर सताइस सितंबर को बीजेपी ने बुलाई बैठक सभी राज्यों के परभारी होंगे शामिल जियां चुनाओ के लिए कि बीजेपी ने राज्य परभारियों की एक बैठक बुलाई है जानकारी के मताबिक ये बैठक आने वले सताइस सितंबर को होने वाली है सुत्रों के मताबिक इस बैठक की अध्यक्षता बीजेपी के राष्ट्री महासचिव बीयल संतोस करेंगे बतायागा है बैठक में भाजपा के अध्यक्ष जेपी नड़ा भी शामिल हो सकते हैं आपको बतादे इस बैठक से पहले सभी परभारी अपने परभार से सम्बनी राज्यों का दोरा भी कर रहे है इन राज़्ों में संगठनों को मजबूत करने के लिए इस तरह की बैठक हो रही है खुल मिला कर असांसी भाशर में कहें तो बीजेपी असी मेहनत कर रही है ताकि आने वले दिनों में देश के सभी राज्यों में बीजेपी की सरकार हो देखे आंगली खबर ताइवान को लेके चीन की खुली धम की कहा रास्ते में आने वालों को मिलेगा करारा जवाब जी आग, चीन ने ताइवान पे अपने दावे को लेके प्रतिबदता रेखांकित करते हुए बीटेशनिवार को विश्व नेताओं से कहा कि जो कोई भी उसके ओ ताइवान के पीच में आएगा उसे करारा जवाब का सामना करना पड़ेगा दोस्तों आपको बता दे चीन ताइवान पर अपने दावे का जोर दर बचाओ करता है असल में ताइवान 1949 के ग्रह युद के बाद चीन से अलग हो गया था हलाएके चीन बराबर ताइवान पर अपना दावा ठोकता रहता है और उसे अपने ही देश के प्रांथ के रूप में मानता है और कभजा करने की भी बात करता रहता है हलाएके अमेरिका इसके खिलाफ है देखें अगली खबर पेड़ के नीचे सो रहा था टाइगर कुते ने ललकारा टाइगर ने बस आठ सेकेंड में ही खत्म कर दिया खेल देखें इस वीडियो में ये सब कैसे हुआ दोस्तो टाइगर के सामने तो बड़े बड़े जानवर घुटने टेक देते हैं लेकिन रंथम बोर के जंगल से एक ऐसे वीडियो सामने आया है जिसे देखें लोग शौक्ट हैं जैसा कि आपने वीडियो में देखा एक बाग आराम से पेड़ के नीचे सुस्ता रहा था तब ही उसके करीब एक कुत्ता आता है और अचाना की भौकने लगता है अब बाग के सामने कहां कुत्ते की चलने वाले थी वो तो कभी-कभी ऐसे मौक्य आते हैं यब कुत्तों को भारी पड़ता हुआ दिखाय जाता है जैसे ही कुत्ते ने भौका वैसे ही शेर ने उसे पकड़ लिया और महज 8 सेकेंड में उसका दम निकाल दिया देखें आगली खबर गहलोत के बाद राजस्थान का मुक्य मंत्री तै नहीं है रेस में आगे चल रहे हैं चार नाम चोकाने वाला हो सकता है फैसला जियां राजस्थान में राजनीती काउट किस करवट बैठेगा इसको लेके तमाम तरह की अटकले जारी है मुक्य मंत्री अशोग गहलोत के कांग्रिस अध्यक्ष बनने की परबल संभावनाओं के बीच लगबग ये तै हो चुका है के जल्दी उनका ठिकाना दिल्ली होगा यानि के कांग्रिस पाटी की पूरी जिम्मेदारी उन पर होगी हाला के वहीं दूसरी और राजस्तान में मुक्य मंत्री की कुर्सी को लेकर आज रवीवार को बड़ा फैसला हो सकता है बतायागा है विधायक दल की बैटक में ने निता का चुनाओ किया जा सकता है संदो 2018 से ही सबर करके बैठे सचिन पाइलेट सबसे बड़े दावेदार माने जा रहे हैं कांग्रिस आला कमाल खास करके राहूल और प्रियंका सचिन पाइलेट के पक्ष में बताया जा रहे हैं हाला के आश्रो गहलोत इसके लिए अभी तक तयार नहीं हुए है और राजनिती के जादूगर कहे जाने वाले वरिशनेता अपने दाव को लेकर चौका सकते हैं यानि के राजस्तान का अगला मुख्य मंतरी सचिन पाइलेट के अलावा कोई और भी बन सकता है हम बस इसके बदले में आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दे हैं और शेयर कर दे क्योंकि आपकर लाइक को शेयर करना ही होता है हमारी महनत का फल वीडियो देखने के लिए आपका बहुत भाँ धन्यवाद थैंक्स वर वौचिंग